om shanti. Good morning. 17 august 2022 मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा संदली पर बैठे हैं और हम सब फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और बाप दादा ने अपना वरदानी हाथ मेरे मस्तक पर रखा और मुझे स्मृति का तिलक लगाया। फिर बाबा ने मेरे सिर पर अपना वरदानी हाथ रखा और मुझे वरदान दिया, बच्चे सदा हर्षित और निश्चिंत भव, सदा हर्षित और निश्चिंत भव। बाबा बोले, आज की मुरली से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, आज तो आपने बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने कहा, मीठे बच्चे, बाप तुम्हें बेहद का समाचार सुनाते हैं, तुम अभी स्वदर्शन चक्रधारी बने हो, तुम्हें चौरासी जन्मों की स्मृति में रहना है और सबको यह स्मृति दिलानी है। संगम पर बाबा आके हमें बेहद का समाचार सुनाते हैं। आदि मध्य अंत का राज बता दिया, चौरासी के चक्र का राज बता दिया, पूरे पांच हजार वर्ष का जो कल्प है उसका राज बता दिया। अब बाबा कहते हैं, जो मैंने तुम्हें बताया है ना, वो तुमने औरों को भी बताना है, और जो ये चौरासी जन्म कैसे लिए हैं ये सदा स्मृति में रखना है कि मैं सतयुग में मेरे आठ जन्म हुए, त्रेता में मेरे बारह हुए, द्वापर और कलयुग मिला के तिरसठ जन्म हुए, और एक जन्म मेरा ये जो संगम पर मैं ब्राह्मण बना, तो ये चौरासी जन्म सदा स्मृति में रखूं मैं कि कौन से जन्म में मैं कहाँ था। एक एक जन्म की मुझे बाबा ने क्लियर करके समझाया कि बच्चे तुम किस जन्म में क्या थे। तो पूरे कल्प में चौरासी जन्म लेते हैं ज्यादा से ज्यादा, और कम से कम आत्मा एक जन्म लेती है। बाकी टाइम वो आत्मा कहाँ रहती है? परम धाम में रहती है। किसी के अस्सी हैं, किसी के पिचहत्तर हैं, तो हर आत्मा के अपने अपने जन्म हैं। लेकिन बाबा ने हमें चौरासी जन्मों के चक्र का राज बता दिया। और बाबा ने कहा ये जो स्मृति है ना, ये तुम्हें औरों को भी दिलानी है कि मैं आत्मा और आत्माओं को भी सारे कल्प के बारे में बता दूं कि इस संगम पर स्वयं परमपिता परमात्मा भगवान आए हुए हैं, तो आओ जानो, समझो और उसके ज्ञान को सुनो। फिर बाबा आज आपने प्रश्न पूछा, शिव बाबा का पहला बच्चा ब्रह्मा को कहेंगे, विष्णु को नहीं, क्यों? मीठे बाबा ये भी आपने हमें क्लियर किया। क्यों? शास्त्रों में भी लिखा है ना कि ब्रह्मा द्वारा सृष्टि रची जाती है। जब शिव बाबा निराकार परमात्मा ब्रह्मा तन में आकर हम बच्चों को अडॉप्ट करते हैं, तो शिव बाबा का सबसे पहला पहला बच्चा कौन बना? ब्रह्मा बना। और ब्रह्मा के द्वारा हम बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारियां बने। क्योंकि बाबा ने कहा विष्णु को तो कह ही नहीं सकते, क्योंकि विष्णु तो वैसे भी दिखाते हैं ना, ब्रह्मा विष्णु महेश। ब्रह्मा द्वारा उत्पन्न हुए, विष्णु द्वारा पालना हुई और शंकर द्वारा विनाश दिखाते हैं। तो यहां विष्णु पालना करने वाला है और ब्रह्मा के हम सब बच्चे हैं। ये बाबा ने ही हमें क्लियर किया है, क्योंकि विष्णु की कोई संप्रदाय नहीं है। जो भी क्या कहते हैं कि हम ब्रह्मा मुख वंशावली, और विष्णु को कोई मम्मा बाबा भी नहीं कहेंगे। बाबा ने कहा जब वो लक्ष्मी नारायण के रूप में महाराजा महारानी बनते हैं ना सतयुग में, तब उनके जो बच्चे होते हैं तो उनको मम्मा बाबा कहते हैं। तो ब्रह्मा से तो ब्राह्मण संप्रदाय ही पैदा होता है। तो मैं आत्मा कौन? ब्रह्मा मुख वंशावली संपूर्ण ब्राह्मण हूं। फिर आज गीत बजा, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो, एक शिव बाबा ही मेरी माँ है और मेरा पिता है। फिर बाबा आज आपने पूरी मुरली में ना बुढ़ियों की बहुत तारीफ करी। क्योंकि बुढ़ियों की क्यों करी? क्योंकि ब्रह्मा बाबा भी तो बूढ़ा है ना, तो बूढ़ा बाबा हम जीन्स की तारीफ कर रहे हैं कि बाबा कहते हैं कि मैं जाऊंगा तो मैं अपने हम जीन्स को भी तो साथ ले जाऊंगा ना। और आज बाबा आपने परम धाम को भी बहुत अच्छा नाम दिया। आपने कहा कि बाप को और चक्र को याद करने से तुम रूहानी विलायत में चले जाएंगे। लोगों को फौरन घूमने का बड़ा शौक होता है, तो आज बाबा ने क्या कहा कि रूहानी विलायत क्या है? परम धाम। तो बाबा ने कहा वो जो फॉरेन है ना, वो दूर देश है ना, तो हमारा रूहानी विलायत क्या है? परम धाम। तो मैं आत्मा उस परम धाम की रहने वाली हूं।
अब दुनिया में कितने सत्संग होते हैं, कितना समझाते हैं, पर जो चीज हमें शिव बाबा समझाते हैं, क्योंकि शिव बाबा बेहद का समाचार सुनाते हैं हमें। क्योंकि एक होते हैं हद के समाचार, हद के समाचार तो कोई भी सुना दे, और दूसरा होता है जो बेहद का समाचार। वो बेहद का समाचार जो बाबा ने कहा इस दुनिया में कोई जानते ही नहीं है, सिर्फ एक बाबा ही आकर हमें बेहद का समाचार सुनाते हैं। क्योंकि बाबा हमें सृष्टि के आदि मध्य अंत का सारा ज्ञान सुनाते हैं जो हमारी बुद्धि में बैठता है। क्योंकि बाबा हमें अपना परिचय देते हैं, क्योंकि बाबा ने हमें सृष्टि का जो यथार्थ चक्र समझाया ना अच्छी रीति से, उस शिव बाबा ने ही ब्रह्मा तन में आके हमें समझाया। और जो हम समझे हैं वो अब हमें औरों को समझाना है। अब मैं आत्मा कितना औरों को बाबा का परिचय देती हूँ, सृष्टि चक्र का बताती हूँ। बाबा ने कहा बीज को परम पिता परमात्मा व बाप कहते हैं, हम हैं उनके बच्चे आत्माएं। एक शिव बाबा क्या है? बीज है जो परम पिता परमात्मा, और हम उनके बच्चे हैं। बाबा आज बार बार कह रहे हैं कि मैं तुम्हारा बाप हूं, मैं परम धाम में रहता हूं, और मुझे ही क्या कहते हैं? मुझे ही नॉलेजफुल ब्लिसफुल कहते हैं। और मैं ही आत्मा, मैं आकर ना तुम आत्माओं को पवित्र सुख शांति का वर्षा देता हूं। अब स्वयं परम पिता परमात्मा संगम पर आकर हम बच्चों को एडॉप्ट करते हैं और हमें सुख शांति और पवित्रता का वर्षा देते हैं। तो मैं आत्मा उस वर्षे को अपने अंदर कितना ले रही हूं, कितना धारण कर रही हूं। मैं बाबा की पूरी पूरी श्रीमत पर चल रही हूं। अगर मैं बाबा की पूरी श्रीमत पर चलूंगा तभी तो मुझे सुख शांति और पवित्रता का वर्षा मिलेगा। बाबा ने कहा बच्चों की बुद्धि में ना यह फिरता रहता है, भाई हम असल में कहाँ के रहने वाले हैं। बाबा ने कहा हम सभी आत्माओं, हमें कह रहे हैं बाबा कि जो तुम आत्मा है ना, हम सभी आत्माओं को भी पाठ बजाना है। और पाठ का राज कोई समझा नहीं सकते, सिर्फ कहते रहते हैं। सिर्फ कहते हैं कि हम आए हैं पाठ बजाने आए हैं, चले जाएंगे। लेकिन वो पाठ कैसे बजा रहे हैं, कैसे हमारे चौरासी जन्म हुए, कैसे चक्र फिरा, सृष्टि का चक्र पूरा पांच हजार वर्ष का कैसे कल्प का चक्र फिरा, वो कोई नहीं समझा सकते सिवाय एक बाबा के।
बस सिर्फ कह देते हैं कि पुनर्जन्म लेंगे। भाई हम आत्मा है, आत्मा अजर अमर अविनाशी है, ना जलती है ना कटती है, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। इतना तो कह देते हैं कि पुनर्जन्म लेंगे। और कोई फिर क्या कहते हैं, चौरासी लाख जन्म लेंगे। अब चौरासी लाख की तो कोई बात है ही नहीं, सिर्फ जन्म ही कितने हैं, चौरासी जन्मों की बात है। बाबा कहते हैं कि तुम ना बरोबर सतो प्रधान थे, फिर सतो रजो तमो में आए। अब तमो से फिर क्या हो रहा है, अब फिर संगम पर हम सतो प्रधान बन रहे हैं। इस समय मैं आत्मा सतो प्रधान बन रही हूं। अब कितना बन गई हूं और कितना बैलेंस है, अपने आप को मैं चेक करूं कि मैं अभी हंड्रेड परसेंट सतो प्रधान बनी हूं, क्योंकि जब संपूर्ण सतो प्रधान बन जाएंगे तो फिर इस शरीर में रहेंगे ही नहीं। तो अभी और पुरुषार्थ करना है सतो प्रधान बनने का। बाबा ने कहा जो सृष्टि का चक्र है ना, सुदर्शन चक्र और चौरासी जन्मों का चक्र, ये तो सहज बुढ़िया भी समझा सकती हैं, बुढ़िया। एक बार सूरज भाई बता रहे थे कि एक प्रोग्राम था कहीं, वहां वीआईपी आना था और प्रोग्राम सेंटर से अलग था, और वो वीआईपी आ गया सेंटर पे, और सेंटर पे एक बुढ़िया की ड्यूटी थी कि भाई सेंटर पे कोई भी आए ना उसको वहां भेज देना जहां प्रोग्राम है। तो वो वीआईपी पहुंच गया वहां, तो बुढ़िया माता ने उसको चाय वाय पिलाई, तो, तो बोला आओ मैं तुम्हें समझाती हूँ। तो उन्होंने उसको समझाया कि शिव बाबा हैं ब्रह्मा तन में आके और ये है, और शिव और शंकर का जब अंतर बताने लगे तो वो बोला भाई कि मेरी समझ में नहीं आ रहा। तो बुढ़िया ने एक ही लाइन में इतना अच्छा उसको तीर मारा। उस बुढ़िया माता ने कहा अरे मैं अनपढ़ हूं, मैं समझ गई हूं और तू पढ़ा लिखा नहीं समझ रहा। और उस आत्मा को ऐसा तीर लगा कि वो सोचता रहा। फिर वो प्रोग्राम पे गया, प्रोग्राम के बाद उसने दीदी से सात दिन का कोर्स किया। फिर दीदी ने बोला अनुभव सुनाओ। जब वो अनुभव सुना रहा था स्टेज पे तो उसके सामने वही माता बैठी थी। तो उसने बोला भाई ने कि मुझे दीदी सोच रही थी मैंने भी सेवन डेज का कोर्स कराया, मैं इसको ज्ञान मिलाई हूं, ये वीआईपी है। और उस भाई ने क्या बोला कि ये सामने जो माता बैठी है ना, ये मुझे ज्ञान में लाई है। तो बूढ़ी माताओं में इतनी शक्ति है, बुढ़ियाएं भी सबको समझा सकती हैं। फिर आज बाबा ने बतलाया कि इस सारे कर्म क्षेत्र पर रावण का राज्य है। अब ये कर्म क्षेत्र से पहले बाबा ने कहा जो ये कुरुक्षेत्र है ना, क्योंकि उस समय बाबा के सामने कुरुक्षेत्र और आसपास के करनाल वगैरह की माताएं बहुत आती थी। दीदी बता रहे थे कि उस टाइम बहुत माताएं आती थी। तो बाबा ने कहा कुरुक्षेत्र की बूढ़ी माताएं भी समझाती है ना। अब बाबा ने कहा कुरुक्षेत्र का नाम मशहूर है, वास्तव में ये सारा कर्म क्षेत्र है।
क्योंकि ये सारा क्या है, यहाँ कर्म करने के लिए आए हैं। तो बाबा ने कहा वह कुरुक्षेत्र तो एक गांव है, ये सारा कर्म करने का क्षेत्र है। तो इस कर्म क्षेत्र में बाबा ने कहा हम सारे कर्म करने के लिए आए हैं। बाबा ने कहा अभी इसमें लड़ाई आदि लगी नहीं है, तुम इस सारे कुरुक्षेत्र को जानते हो, बैठना तो एक जगह होता है, एक जगह बैठ के बाबा को याद करना है, लेकिन सारे कर्म क्षेत्र में कि मैं इस पर आई हूं, मेरा पार्ट है, तो मैं यहाँ कर्म क्षेत्र में कर्म कर रही हूं और साथ साथ मैं बाबा के साथ हूं, योग में भी हूं, एक जगह बैठ के। तो बाबा ने कहा इस सारे कर्म क्षेत्र पर रावण का राज्य है, तो रावण को जलाते भी यहाँ हैं। बाबा ने कहा रावण का जन्म भी यहाँ होता है और यहाँ ही शिव बाबा का जन्म होता है। रावण का जन्म भी यहाँ होता है और शिव बाबा का भी जन्म होता है। जब शिव बाबा जन्म लेते हैं तो फिर धीरे धीरे रावण के सारे विकार खत्म होते जाते हैं। फिर बाबा ने कहा जो सूक्ष्म वतन में तो ना संपूर्ण ब्रह्मा है, और इस बात में लोग अटकते हैं, भाई ब्रह्मा का कर्तव्य क्या है? हमने कहा सूक्ष्म वतन में रहकर क्या करते होंगे? बाप समझाते हैं जब यह व्यक्त रूप में है तो इन द्वारा ज्ञान देता हूं। जब ब्रह्मा बाबा व्यक्त थे तो शिव बाबा ब्रह्मा तन में आकर हम बच्चों को ज्ञान देते हैं, और फिर यही ब्रह्मा बाबा क्या करते हैं, ज्ञान लेते लेते क्या बन गया, फरिश्ता बन जाते हैं, और वह है संपूर्ण रूप। तो बाबा ने कहा वैसे मम्मा का भी है, तुम्हारा भी संपूर्ण रूप है। हर आत्मा का एक अलग से सूक्ष्म शरीर है जो फरिश्ता रूप। जब बाबा पूछते थे ना ऊपर जाके देखो कि मैं यहां का ब्रह्मा और ऊपर का ब्रह्मा में क्या फर्क है, फर्क होता था। लास्ट में बाबा ने, मम्मा ने कहा जो भी देखने दादी गई तो उन्होंने बताया कि अब ऊपर और नीचे एक हो गए। तो ऐसे ही हमारा भी सूक्ष्म शरीर है, तो मैं जितना पुरुषार्थ करूंगी मेरा उतना ये शरीर, जितना मैं यहाँ पुरुषार्थ करती जाऊंगी तो वहां मेरा जो शरीर सूक्ष्म है वो चमकता जाएगा, फरिश्ता रूप ज्यादा बनता जाएगा। बाबा ने कहा फिर बूढ़ी माताओं के लिए कहा कि बूढ़ी माताएं सिर्फ इतना धारण करें कि हम चौरासी जन्म कैसे लेते हैं। यह भी समझाया जाता है कि बाबा कर्म क्षेत्र पर पाठ बजाने भेज देते हैं, मुख से कुछ बोलते नहीं है, यह भी ड्रामा बना हुआ है। तो बूढ़ी बूढ़ी माताओं को सिर्फ क्या करना है कि चौरासी जन्म कैसे लिए वो समझाना है। फिर बाबा ने कहा जब तक बालक में ना कोई विकारों की प्रवेशता नहीं होती ना, तो उसको महान महात्मा समान कहते हैं। जब बच्चे कोई भी विकार नहीं होते, छोटे बच्चे होते तो क्या कहते हैं? कई तो कहते हैं देखो बच्चा कैसे लग रहा है, कोई विकार नहीं, कोई हंसता, बस सिर्फ हंसता और कितना खेलता है कि महात्मा है। बाबा ने कहा जब बालिक होता है ना तब लौकिक संबंधी उनको दुख का रास्ता बताते। जैसे ही 18-20 साल का हुआ, पढ़ाई पूरी हुई, तो उसके बाद क्या कहते हैं, अब इस बच्चे का बिजनेस चले और शादी हो जाए। और पहला पहला रास्ता ही क्या कहते हैं, शादी का बताते हैं। बाबा कहते हैं, फिर दुनिया वाले कहते हैं, और वो कहे ना अगर शादी नहीं करनी तो वो कहते हैं क्यों, लक्ष्मी नारायण ने भी शादी करी, राम सीता ने भी शादी करी, तुम क्यों नहीं शादी करते हो? तो उनको समझाना है कि जो लक्ष्मी नारायण और राम सीता वो पवित्र प्रवृत्ति के थे। आजकल वो इतनी ताकत नहीं है आत्माओं को कि शादी के बाद वो पवित्र रहें। तो उन्हों के जो बच्चे भी हुए तो कैसे हुए सतयुग और त्रेता में? दृष्टि से तो पवित्र प्रवृत्ति के थे तो थे। आजकल तो जो पवित्र प्रवृत्ति नहीं है, विकार कितने हैं, तो इसलिए कह रहे हैं कि अब विकारों में नहीं जाना। फिर शिव बाबा कहते हैं कि बस अब मां मेकम याद करो शिव को, ब्रह्मा को बाबा कहते हैं, शंकर को कभी बाबा नहीं कहते हैं, वह तो शिव शंकर को मिला देते हैं। बाबा ने कहा यह तो यह भी बुद्धि में बिठाना है, आत्माओं का बाप अब परम पिता परमात्मा आए हैं। शिव और शंकर का अलग-अलग मतलब भी बताना है कि शिव और शंकर अलग हैं, एक नहीं है। और आत्माओं का बाप अब परम पिता परमात्मा आए हैं संगम पर। तो बाबा ने कहा तो ऐसी ऐसी सहज बातें बुढ़ियों को भी समझानी है। आज बुढ़ियों की बार बार बाबा कहते हैं। तो आज बाबा ने फिर क्या कहा, बाप को और चक्र को याद करने से तुम रूहानी विलायत में चले जाएँगे। परम धाम हमारे लिए रूहानी विलायत है। तो मैं आत्मा रोज रूहानी विलायत की सैर करके आती हूँ। दिन में कितनी बार रूहानी सैर करके आती हूँ विलायत में। उस विलायत के लिए तो बहुत वीजा और क्या-क्या करना पड़ता है, यहाँ तो एक सेकंड में पहुंच जाओ। बाबा कहते हैं बच्चे क्या कहते हैं, अभी हम अपने घर जाते हैं, बाप का घर सो अपना घर। और बाबा ने क्या कहा, मुझे याद करो और अपने मुक्ति धाम को याद करो। फिर बाबा ने आज साइंस वालों के लिए भी कहा कि साइंस वालों को ना घमंड बहुत होता है, वो परमात्मा को बिल्कुल नहीं मानते जानते। लेकिन बाबा ने कहा आज साइंस वालों की भी क्या करनी है, सेवा करनी है, उनको भी shiv baba का परिचय देना है, उनका भी उद्धार करना है। फिर बाबा ने फिर लास्ट में कहा कि अब ना और संग तोड़ दो, बुद्धि का योग तोड़ दो।
बस एक सच्चे सच्चे बाबा को याद करना। बाबा ने कहा सरकारी नौकरी भी ना आठ घंटे करते हो ना, उनसे भी यह बहुत ऊंची कमाई है। सरकारी नौकरी आठ घंटे करो, लेकिन उससे ऊंची कमाई कौन सी है? एक बाबा को याद करना। कहां भी जाओ बुद्धि में याद करते रहना। कहां भी जाओ, चाहे कर्म करो, चाहे सरकारी नौकरी करो, काम करो हाथों से, और बुद्धि में एक बाबा याद रहे। बाबा ने कहा तुम कौन हो? कर्म योगी हो। कर्म योगी और योग में बैठ के एक जैसी अवस्था हो जाए, चाहे मैं योग में बैठ के योग कर रहा हूं, चाहे कर्म करते हुए मैं मेरा बुद्धि का योग एक हो जाए। संडे की मुरली में यही बाबा ने कहा। बाबा ने कहा कितना सहज है। फिर बाबा आज क्या देख रहे हैं? बुढ़ियों को देखकर मैं बहुत खुश होता हूं। ब्रह्मा बाबा कह रहे हैं कि बुढ़ियों को देख के ना मैं बहुत खुश होता हूं, क्योंकि मेरी वो हम जीन्स है। भाई मैं मालिक बनूं और मेरे हम जीन्स मालिक ना बने, ये तो ठीक नहीं है ना। तो उनको भी साथ ले जाते हैं। और बाबा क्या है? बाप है अविनाशी ज्ञान सर्जन। कल रूहानी सर्जन बच्चों को बनाया अविनाशी रूहानी सर्जन। आज बाबा कहते हैं बाप है अविनाशी ज्ञान सर्जन। ज्ञान इंजेक्शन सतगुरु दिए, अज्ञान अंधेरा विनाश। बाबा ने आके ज्ञान का इंजेक्शन लगा दिया, अब अंधकार सब दूर हो गया है, मेरा सारा अज्ञान दूर हो गया है। मैं आत्मा ऐसे समझती हूं कि बाबा ने मुझे ऐसी डोज लगाई, ऐसा इंजेक्शन लगाया मोटा सा, कि जो है मेरा सारा अज्ञान दूर हो गया, बुद्धि में बस ज्ञान आ गया है, सब कुछ जान गए हो। बाबा कहता तुम अब सब कुछ जान गए हो। फिर आज बाबा ने वरदान दिया। बाबा ने कहा सदा हर्षित और निश्चिंत भव। बाबा ने कहा अटूट निश्चय के आधार पर विजय का अनुभव करने वाले सदा हर्षित और निश्चिंत भव। वैसे भी कहते हैं ना, जब निश्चय है ना, जब ही सब कुछ है। अगर निश्चय नहीं है तो कुछ भी नहीं। निश्चय बुद्धि विजंती। अब मुझे अगर बाबा पर पूरा पूरा निश्चय है तो मेरा हर कार्य एक्यूरेट होगा, क्योंकि मुझे पूरा बाबा पर निश्चय है। तो जो निश्चय वाले हैं ना, उनको कभी कोई भी किसी चीज में संशय आ ही नहीं सकता। बाबा ने कहा निश्चय की निशानी है मनसा वाचा कर्मणा, संबंध संपर्क, हर बात में सहज विजयी। जो निश्चय बुद्धि होंगे उनको कोई चिंता नहीं होगी। बाबा ने कहा जहां निश्चय अटूट है ना, वहां विजय की भावी टल नहीं सकती। अगर निश्चय है कि भगवान मेरे साथ है तो कोई भी कहीं भी हार हो नहीं सकती। बाबा ने कहा ऐसे निश्चय बुद्धि ही सदा हर्षित और निश्चिंत रहेंगे। जो निश्चय बुद्धि होंगे वो सदा क्या होंगे? हर्षित भी रहेंगे और निश्चिंत भी रहेंगे।
और वो कभी भी ना किसी भी बात में क्या, क्यों, कैसे कहना भी चिंता में नहीं आएंगे। क्योंकि ये अगर उन्होंने ये कहा कि क्या है, क्यों है, कैसे है, तो बाबा ने कहा ये भी चिंता की निशानी है। और जो चिंता की निशानी, जिसको चिंता वो निश्चय बुद्धि है ही नहीं। बाबा ने कहा निश्चय बुद्धि निश्चिंत आत्माओं का स्लोगन है, एक ही स्लोगन है, जो हुआ अच्छा हुआ, अच्छा है और अच्छा ही होना है। तो बाबा ने कहा वह बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करते हैं। चिंता शब्द की भी अविद्या होगी। जो निश्चय बुद्धि होंगे ना वो सदा हर्षित रहेंगे और सदा विजयी होंगे। और उनको जो है ना चिंता शब्द भी उनके लिए क्या है, अविद्या हो जाएगा। कोई फिक्र उनको पता ही नहीं है कि फिक्र क्या होता है, चिंता क्या होती है, कुछ नहीं। फिर बाबा आज आपने स्लोगन में कहा सदा प्रसन्नचित रहना है तो बुद्धि रूपी कंप्यूटर में फुल स्टॉप की मात्रा लगाओ, सदा खुश रहना है। तो बाबा क्या कहता है, ड्रामा बिंदी, हर सीन कल्याणकारी है। वरदान में बाबा ने बोला ना, हर चीज कल्याणकारी है, हर सीन में आनंद ही आनंद। तो सदा खुश रहना है तो क्या क्यों का कुछ नहीं, सिर्फ फुल स्टॉप लगा दो फौरन, कोई भी बात आई बिंदी लगा दो। तो जितना हम फुल स्टॉप लगाते जाएंगे अपने कंप्यूटर रूपी बुद्धि में, जो ये बुद्धि है, कंप्यूटर भी किसने बनाया, इस बुद्धि ने ही तो बनाया ना। तो बस मैं फिर सदा खुश रहूंगा। ओम शांति। अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में फैल रही हैं। मैं फरिश्ता बाबा के साथ सारे विश्व में सुख, शांति, आनंद, प्रेम और पवित्रता की किरणें फैलाते हुए सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ, बाबा की छत्र छाया में हूँ। ओम शांति। शुक्रिया बाबा, सब आत्माओं का शुक्रिया।